जाने जा रही हूं दिल्ली का मसुह राम लटू जिसमें मैंने तीन रखम के दाल भी गो हैं चना दाल, मूंग दाल, उरद दाल अब मैं इसे पिसने जाओंगे इस तरीके से हम लोगों को ग्रैंट कर लेना है फिल्कुल बारीक दानेदार अब इसलिया अब मैं इसे फेटूंगी और इसे एकी डिरेक्शन में आपको फेटना है तब तक जब तक कि इसका कलर बदल नहीं जाता हमें इस तरीके से फेटना है कि पानी में हमारा बैटर तैर जाए देखेंगे ऐसा ही तेल गरम हो जाएं फिर मैं इसे बैटर को डालती हूं हमारा तेल गरम हो किया है अब हम इस पेटर डालेंगे चोटे-चोटे बैटर डालने से यह फूल के खुदी बड़े हो जाएंगे क्योंकि अब हमें ताम इसे बबी हो गया है और इसे आप धनिया की चट्टनी के साथ मूली की सालात के साथ खाइए बहुत मज़ायेगा और बहुत टेस्टी लगता है खाने में कि अधना तैयार हो गए है तो यह हमारा तैयार हो चुका है पकोड़ी और यह चटनी अब आप इसे मिला के साथ में खाईए बहुत ही टेस्टी मज़ेदार लगेगा बाबाई